हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग एक मॉक टेस्ट ख़त्म कर चुके हैं एमपी सामान्य ज्ञान से संबंधित। एमपी जीके का ये आपका सेकंड टेस्ट है। क्या है? सेकंड टेस्ट है, दूसरा टेस्ट, मॉक टेस्ट। याद रखिए, पहले आप लोग एमपी जीके को बहुत अच्छे से पढ़ लीजिए, उसके बाद ही मॉक टेस्ट लगाइए। और याद रखिए, आपके हम लोग पूरा एमपी जीके कवर चुके हैं, कर चुके हैं। और मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के नाम से जो आपकी प्ले लिस्ट सूची है, उसी में सभी लेक्चर आपके पड़े हुए हैं, तो वहाँ जाकर पहले उन्हें कवर कर लें, उसके बाद मैं, मैं मॉक टेस्ट आप लगा सकते हैं। ठीक है, तो चलिए इसमें हम लोग पहला क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? तो मध्य प्रदेश का उनचासवां जिला 27 मई 2008 को बना, ये आपका गलत है। मध्य प्रदेश में इक्यावनवा जिला 16 अगस्त 2013 को बना, ये सही है। मध्य प्रदेश में कुल आपकी अभी 2020 में बावन जिले हैं, क्योंकि निवाड़ी एक जिला बना दिया गया है। कौन सा? निवाड़ी भी एक नया जिला बन गया, टीकमगढ़ से अलग करके निवाड़ी को बनाया गया है। और इसमें तीन तहसीलें हैं, निवाड़ी, ओरछा और आपकी पृथ्वीपुर। ठीक है, डी है मध्य प्रदेश का सिंगरौली सीधी से पृथक करके बनाया गया, ये भी आपका सही है। तो क्वेश्चन नंबर एक में आपका ए ऑप्शन गलत था। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो की तरफ। सन 1956 के राज्य पुनर्गठन के संबंध में सही कथनों पर विचार करना है या छांटना है, हमें सही कथन चुनना है। पहला कथन है बुल्ढाना, अकोला, अमरावती, यवतमाल, वर्धा, नागपुर, भंडारा और चांदा जिले तत्कालीन मुंबई राज्य में चले गए, सही है। भानपुरा तहसील के सुनील ठप टप्पा को छोड़कर शेष भाग को मध्य प्रदेश में शामिल किया गया, ये भी सही है आपका। राजस्थान के कोटा जिले की सिरोंज तहसील मध्य प्रदेश के राजगढ़ जिले में जोड़ा गया, ये आपका गलत है। पार्ट सी विंध्य प्रदेश को मध्य प्रदेश में मिलाया गया। तो क्वेश्चन नंबर दो में आपका एक, दो और चार कथन सही है, यानी कि सी ऑप्शन आपका सही है बिल्कुल। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीस तीन की ओर। महाकौशल राज्य को किस वर्ग में शामिल किया गया था? महाकौशल राज्य को किस वर्ग में शामिल किया गया था? तो स्टेट ए में। किसमें? स्टेट ए में। बी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन चार, राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे आपके सैयद फजल अली। डी ऑप्शन सही है।
क्वेश्चन है पाँच, मध्य प्रदेश में दसवां संभाग किसे बनाया गया था? तो यह है आपका शहडोल। प्रदेश में दसवां संभाग आपका शहडोल बनाया गया। क्वेश्चन है हमारा छठवां, क्या है क्वेश्चन? क्वेश्चन है छठवां, एक नवंबर 1956 को गठन के समय मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल कितना था? एक नवंबर 1956 को जब मध्य प्रदेश का गठन हुआ तो उस समय मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल क्या था? तो क्वेश्चन नंबर छः में बताएं आपको, तो इसमें था चार लाख तैंतालीस हजार चार सौ छियालीस वर्ग किलोमीटर। कितना? चार लाख तैंतालीस हजार चार सौ छियालीस वर्ग किलोमीटर। ये ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारा सात, राजस्थान के कोटा जिले की सिरोंज तहसील को मध्य प्रदेश के किस जिले में शामिल किया गया था? तो ये था आपका विदिशा जिला। कौन से? विदिशा जिले में। सी ऑप्शन सही है साथ में। क्वेश्चन है हमारा आठ, वर्ष 2008 में, वर्ष 2008 में सिंगरौली जिले का गठन किस जिले का विभाजन करके किया गया था? तो ये था आपका सीधी। क्या था? सीधी। बी ऑप्शन सही है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग, क्वेश्चन नंबर है हमारा नौ, प्रदेश की किस प्रदेश के किस संभाग में सर्वाधिक जिले शामिल हैं आपके? तो इसमें आपका इंदौर। क्या है? इंदौर। नौ, क्या है? क्वेश्चन नंबर नौ से नौ में ए ऑप्शन माना जाता है। ठीक है, इंदौर। क्वेश्चन है हमारा दस, विंध्य प्रदेश की राजधानी कहाँ थी? विंध्य प्रदेश की राजधानी आपकी रीवा थी। डी ऑप्शन सही है दस में। चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ। एक नवंबर 1956 को गठन के समय मध्य प्रदेश में कितने जिले थे? एक नवंबर 1956 को जब मध्य प्रदेश का गठन हुआ तो उस समय मध्य प्रदेश में कितने जिले थे? तो आपको बता देना है तैंतालीस। बी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारा बारह, भोपाल एवं राजनांदगांव पृथक जिले कब बनाए गए? तो ये 26 नवंबर 1972 को। ए ऑप्शन सही है बारह में। बारह में क्या है? ए। क्वेश्चन है हमारा तेरह, पंद्रह अगस्त 2003 को अशोक नगर जिले को किस जिले से पृथक करके बनाया गया था? जब अशोक नगर जिले को बनाया गया तो इस किस जिले को अलग करके बनाया गया था? किस जिले से अलग करके बनाया गया? तो ये था आपका गुना।
सी ऑप्शन सही है तेरह में। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह, अलीराजपुर एवं सिंगरौली जिले का निर्माण कब किया गया? तो अलीपुर और अलीराजपुर और सिंगरौली जिले का निर्माण आपका 2008 में किया गया, वर्ष 2008 में। क्वेश्चन नंबर चौदह में आपका ए है। क्वेश्चन है हमारा पंद्रह, होशंगाबाद जिला किस संभाग में आता है? होशंगाबाद जिला आपका आता है नर्मदापुरम, किसमें? नर्मदापुरम संभाग में। ठीक है, डी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारा सोलह, तीस जून उन्नीस सौ अंठानवे को छह नए जिलों का गठन किस समिति की अनुशंसा पर की, किया गया था? तो ये थी आपकी सिंहदेव समिति। सिंहदेव की सिंहदेव समिति की अनुशंसा पर ही आपके छह नए जिलों का निर्माण मध्य प्रदेश में तीस जून उन्नीस सौ अंठानवे को किया गया था। ए ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है सत्रह, पंद्रह अगस्त 2003 को बॉस समिति की सिफारिश पर कितने नए जिलों का गठन किया गया था? तो ये थे आपके तीन जिलों का गठन आपकी बॉस समिति की सिफारिश के आधार पर 2013 में किया गया था। क्वेश्चन है अठारह, निम्नलिखित में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? क्या है? सही नहीं है। पूर्व मध्य प्रदेश राज्य का निर्माण सेंट्रल प्रोविंसेस और बरार प्रांतों में बघेलखंड तथा छत्तीसगढ़ की रियासतों को मिलाकर किया गया था, बिल्कुल सही है। भोपाल को पार्ट सी श्रेणी के राज्यों में शामिल किया गया, ये भी सही है। मध्य प्रदेश में छत्तीस रियासतों को सम्मिलित किया गया, ये आपका विंध्य प्रदेश में छत्तीस रियासतों को सम्मिलित किया गया, ये आपका गलत है। पूर्व मध्य प्रदेश राज्य के पश्चिम में स्थित छब्बीस रियासतों को मिलाकर मध्य मध्य भारत के रूप में part B state, part B श्रेणी का एक नया राज्य बनाया गया, ये भी आपका सही है। क्वेश्चन नंबर अठारह में आपका सी ऑप्शन गलत था। क्वेश्चन है हमारा क्या है? क्वेश्चन है हमारा उन्नीस, राज्य पुनर्गठन आयोग उन्नीस सौ तिरपन के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करना है। सत्ताईस दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन को राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना की गई, बिल्कुल गलत है। आयोग की सिफारिश के अनुसार भानपुरा तहसील को तत्कालीन मुंबई राज्य में मिलाया गया, ये भी आपका गलत है। कोटा जिले की सिरोंज तहसील को मध्य प्रदेश के विदिशा जिले में जोड़ा गया, केवल तीन आपका सही है। इसमें क्या कथन पूछे था? सही कथन पूछ रहे थे, तो इसमें आपका केवल तीन है। ठीक है, इस तरह के क्वेश्चंस आपके अधिकतर सिविल सर्विस में पूछे जाते हैं।
ठीक है, लेकिन आपको पढ़ना है। तो ये था हमारा दूसरा टेस्ट। तो चलिए अगले हम लोग क्लास में बात करेंगे तीसरे टेस्ट की। ठीक है, मॉक टेस्ट थ्री को हम लोग सॉल्व करेंगे। ठीक है।